एक समय की बात है, तलाब के किनारे एक पेड़ था, जिस पर एक कववा रहता था, उस तलाब में दिन भर बहुत सारे हंस तैरते रहते थे, एक दिन कववा पेड़ पर बैठ कर दूर से ही हंसो को तैरते देख रहा था, तब ही उसे मन में खयाल आया कि यार ये हंस कितने सु तो बहुत खुश रहते होगे ना? वो ही सबसे खुश होगा। इसके बाद कववा चिडिया घर में गया जहाँ पर एक पिंजरे में बहुत सारे मोर बंद थे जिने देखने के लिए लोगों की भारी भीड लगी हुई थी। जब भीड बिल्कुल कम हुई तब कववा मोर के पास गया और उससे बोला मोर भाई जैसा मैंने सुना है आज अपनी आँखों से देख भी लिया है। सच में तुम कितने सुन्दर हो। देखो तुमें देखने के लिए हर रोज कितने लोगों की भीड लगी रहती है। और एक मैं हूँ जिसे कोई देखना तक पसंद नहीं करता। तब मोर ने कहा नहीं से खुश नसीब हो जो बिना डरके अपना जीवन जी सकते हो। कववा अब समझ चुका था कि सुन्दरता ही इस दुन्या में सब कुछ नहीं है। इसके बिना भी दुन्या खुशी से जी जा सकती है। दोस्तों आपको ये कववे और हंस की कहानी कैसी लगी हमें कमेंट कर करके जरूर बताएं। और अगर वीडियो पसंद आई हो तो वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब करें।